नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। देश भर में आज से सबको मुफ्त वैक्सीन, कोविन ऐप पर रजिस्ट्रेशन जरूरी नहीं। नई दिल्ली ने आखिरकार कश्मीर के राजनीतिक दलों के लिए खोले बातचीत के दरवाजे। हरियाणा के नूंह में नागरिकों ने मुस्लिम युवक की हत्या को सांप्रदायिक न बनाने की अपील की। भारतीय शिक्षा बोर्ड, केंद्र ने की रामदेव की मदद, इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट में खुलासा। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में तिरपन हजार नए मामले, 1422 मरीजों की मौत। केंद्र की बीजेपी सरकार को सुप्रीम कोर्ट से मिली कई फटकारों के बाद आज से देश भर में सबके लिए मुफ्त टीकाकरण की प्रक्रिया शुरू हो गई। वैक्सीन फॉर ऑल के तहत अब 18 साल से ऊपर के हर व्यक्ति को मुफ्त वैक्सीन लगेगी और इसके लिए कोविन ऐप पर खुद को रजिस्टर करना भी जरूरी नहीं होगा। हालाँकि निजी अस्पतालों में अभी भी पैसे देकर टीका लगवाया जा सकता है। आपको बता दें कि केंद्र ने पहले टीकों की दो कीमतें तय की थी और पहले यह नियम भी था कि टीका राज्य खरीद रहे हैं। कीमतों और केंद्र की टीका नीति को लेकर विपक्षी पार्टियों और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से काफी आलोचना हुई थी। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में कई सुनवाई की थी और केंद्र को कई बार फटकार लगाई। इसके बाद 7 जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश को संबोधित कर आज यानी 21 जून से सबको मुफ्त टीका लगाए जाने की बात कही थी। नए दिशा निर्देशों के अनुसार मैन्युफैक्चर होने वाली 75% डोज भारत सरकार खरीदेगी और राज्यों को मुफ्त में दी जाएगी। केंद्र सरकार की तरफ से राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को वैक्सीन की सप्लाई जनसंख्या, बीमारी, बोझ और वैक्सीन में तेजी जैसे पैमानों को देखते हुए की जाएगी। वैक्सीन वेस्टेज होने पर वैक्सीन बंटवारे में नुकसान उठाना होगा। तकरीबन दो सालों तक दरकिनार रहने के बाद जम्मू और कश्मीर के राजनीतिक दल 5 अगस्त 2019 को अनुच्छेद 370 हटा को निरस्त करने के बाद पहली बार नई दिल्ली के साथ बातचीत की शुरुआत करने जा रहे हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस सहित पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी और जम्मू और कश्मीर पीपुल कॉन्फ्रेंस जैसे तमाम राजनीतिक दल इस दौरान भारतीय जनता पार्टी के रूप में सबसे सख्त विपक्षों में से एक का गवाह बने हैं। हालाँकि बीजेपी इन क्षेत्रीय दलों में से हर एक पार्टी के साथ कभी न कभी एक पूर्व सहयोगी के तौर पर काम करती रही है। सैकड़ों अन्य लोगों के साथ मजबूत नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी सहित सभी राजनीतिक दलों के नेताओं को धारा 370 के निरस्त होने से पहले हिरासत में ले लिया गया था। भाजपा की तरफ से सामूहिक गिरफ्तारी का वह कदम इस क्षेत्र के कथित विशेष दर्जा छीन लिए जाने के खिलाफ किसी भी तरह के विरोध की आशंका को नाकाम करने के लिए उठाया गया था। इस घटनाक्रम से जुड़े सूत्रों का कहना है कि तकरीबन दो साल बाद तमाम पार्टियाँ, जिनमें पूर्व पीडीपी मंत्री अल्ताफ बुखारी की अगुवाई में नवगठित अपनी पार्टी शामिल है और जिसे किंग्स पार्टी के तौर पर ज्यादा अहमियत दी जाती है, 24 जून को राष्ट्रीय राजधानी में शीर्ष केंद्रीय नेतृत्व से मिलेंगी।
आपको बता दें कि 5 अगस्त के फैसले के खिलाफ people's alliance for Gupkar declaration के नाम से बने एक राजनीतिक मोर्चे की तरफ से तकरीबन छह महीने तक निष्क्रिय रहने के बाद श्रीनगर में एक बैठक का आयोजन किया गया और इसके बाद ही यह स्थिति सामने आई है। औपचारिक रूप से पिछले ही साल वजूद में आए पीएजीडी पर भाजपा नेतृत्व की तरफ से हमले किए जाते रहे हैं और यहां तक कि गृह मंत्री की ओर से इसे गुपकार गैंग भी कहा गया था, जिसे जिस सिलसिले में पीएजीडी की घटकों ने बड़े पैमाने पर उनकी आलोचना भी की थी। हरियाणा के नूंह में पिछले महीने जिम ट्रेनर आसिफ खान की हत्या के बाद से पिछले कुछ दिनों में इलाके का माहौल कुछ सांप्रदायिक हो गया था, जब कुछ महापंचायतों में इस हत्या को सांप्रदायिक हिंसा बताकर नफरत फैलाने की कोशिश की गई थी। इस नफरत को रोकने और आपस में भाईचारा बनाए रखने के लिए क्षेत्रीय नागरिक संगठनों ने जनता से इस मामले को सांप्रदायिक न बनाने और भाईचारा बनाए रखने की अपील की। देखिए न्यूज़ क्लिक की यह ग्राउंड रिपोर्ट।
आज हमने नूह में ये नागरिक सम्मेलन आयोजित किया है। इस सम्मेलन को आयोजित करने का उद्देश्य ये है कि पिछले दिनों नूह के अंदर कई ऐसी घटनाएँ हुई हैं जिसने यहाँ का जो सांप्रदायिक सौहार्द है, अमन है, भाईचारा है, उसको बिगाड़ने की कोशिशें की हैं।
ऐसा है, ये बहुत आज एक ऐतिहासिक यहाँ पर सभा हो रही है, नागरिकों की सभा। मतलब कि जितने लोग यहाँ हैं सब भारत के नागरिक हैं और सबको संविधान में जो भी अधिकार प्राप्त है वो सबको बराबर से हासिल होने चाहिए। ये हमारा यहाँ पर नारा है और सबको न्याय भी बराबर से मिलना चाहिए।
16 मई को यहाँ नूह में आसिफ की हत्या हुई, जो खेड़ा खलीलपुर गांव के रहने वाले थे, और उसके बाद कुछ लोगों को पकड़ा गया जो एक विशेष धर्म से, जाति से संबंधित थे। उसके बाद यहाँ पे 31 मई को एक बड़ी हिंदू महापंचायत का आयोजन हुआ, जिसमें काफ़ी ज़्यादा भड़काऊ भाषण दिए गए और ये सम्मेलन उन लोगों की अध्यक्षता में हुआ जो बीजेपी के बड़े प्रमुख कार्यकर्ता हैं और उनको बाद में इनाम के तौर पर मीडिया प्रवक्ता भी बनाया गया। सूरजपाल अम्मू जो करणी सेना के भी अध्यक्ष हैं, और उसके अलावा कई लोग उस सम्मेलन में शामिल थे, जिसमें फरीदाबाद में जुनैद की हत्या करने वाले नरेश कुमार भी शामिल थे।
अभी जो हाल में दो तीन घटनाएं यहाँ पर घटी हैं, एक तो एक लड़का आसिफ यहाँ मारा गया और उसको मारने वाले लोग गुंडे थे, गुंडागर्दी के लिए मशहूर थे, कोई ऐसा सांप्रदायिक खास उनका एजेंडा नहीं था। लेकिन उसकी मौत के बाद जो गिरफ्तार भी हुए और जो नामजद थे वो भी गिरफ्तार हुए, लेकिन उसके बाद उस पूरे मामले का सांप्रदायिकीकरण करने के लिए भारतीय जनता पार्टी और उनके संघ परिवार के लोग, इन्होंने यहाँ पर एक इंद्री गांव में एक हिंदू महापंचायत का आयोजन किया और उसमें उन्होंने ये नारा दिया कि पहली बात तो ये कि जो लोग गिरफ्तार किए गए हैं वो निर्दोष है। और इसके साथ ही साथ इस तरह के मुसलमानों को मारना भी कोई अपराध नहीं, क्योंकि ये गुंडे हैं, ये बदमाश हैं, इनको मारना सही है। और जो ये बातें बोल रहा था, जो आयोजक था, वो अमू, वो आज हरियाणा की सरकार का पंजीकृत प्रवक्ता है और वो इस तरह के भाषण दे रहा है, कोई रोक टोक नहीं है। उसी पंचायत में जो जुनैद मारे गए थे ट्रेन में, उसका मुख्य आरोपी, उस हत्या का मुख्य आरोपी भी वहाँ पर मौजूद था, भाषण देता है।
हाँ जी, ये कोई सांप्रदायिक मामला नहीं था। ये तो एक हमारे गाँव में जो क्रिमिनल आदमी है, गुंडे किस्म के, इन लोगों ने ये सोहना मेडिकल के पे दवाई लेने के लिए गया था। जब वहाँ से घर के लिए वापसी आ रहा था तो सोहना से उस साइड को इन्होंने घेर के, क्या काफ़ी लोग थे वैसे, ये बता दें दस पंद्रह तो गांव के ही है, बाहर के है, इधर उधर के, कहाँ कहाँ की गैंग है, तो तीस पैंतीस चालीस आदमी इकट्ठे हो गए थे। उस टाइम घेर करके आसिफ के दो भाई थे, एक तो राशिद था, उसको तो बहुत मत अधफरे में मरा समझ के छोड़ दिया और आसिफ को वहाँ से गाड़ी में पकड़ के ले गए और उसको मर्डर कर दिया।
पतंजलि के मालिक रामदेव को भारतीय शिक्षा बोर्ड की कमान सौंपे जाने पर कई सवाल खड़े होते रहे हैं। 21 जून को छपी इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट में इसको लेकर कई और खुलासे हुए हैं। एक्सप्रेस की रिपोर्ट के अनुसार शिक्षा के स्वदेशीकरण के लिए सीबीएसई की तर्ज पर एक राष्ट्रीय स्कूल बोर्ड स्थापित करने का विचार सबसे पहले रामदेव ने रखा था। 2015 में योग गुरु ने अपने हरिद्वार स्थित वैदिक शिक्षा अनुसंधान संस्थान के माध्यम से महर्षि दयानंद की पुरातन शिक्षा और आधुनिक शिक्षा के मिश्रण की पेशकश करके शिक्षा का भारतीकरण करने में मदद करने के लिए एक स्कूल बोर्ड स्थापित करने का प्रस्ताव उन्होंने रखा था। प्रधानमंत्री कार्यालय ने विशेष रूप से रामदेव के प्रस्ताव पर एक बैठक भी की थी, लेकिन शिक्षा मंत्रालय द्वारा एक निजी स्कूल बोर्ड को मान्यता देने के सवाल पर शिक्षा मंत्रालय द्वारा आपत्ति व्यक्त करने के बाद अंततः इसे बंद कर दिया गया था। दरअसल 13 अप्रैल 2016 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई बैठक में तत्कालीन स्कूल शिक्षा सचिव एस सी खुंटिया ने इस आधार पर प्रस्ताव का विरोध किया था कि एक निजी बोर्ड के लिए राज्य की मंजूरी अन्य लोगों के समान अनुरोधों के लिए दरवाजे खोल देगी, जिसके बाद मंत्रालय ने एमएसआरवीवीपी के तहत वेद विद्या यानी वैदिक शिक्षा के लिए अपना स्कूल बोर्ड स्थापित करने की योजना बनाई। विशेषज्ञों का मानना है कि अभी पारंपरिक पाठशालाओं में लगभग 10,000 वेद विद्या छात्र पढ़ रहे हैं। इसके साथ ही इसमें रामदेव के आचार्य कुलम को संबद्ध करने की संभावना है। आरएसएस द्वारा संचालित विद्या भारती स्कूल और आर्य समाज द्वारा संचालित स्कूलों को भी इस बोर्ड के अंदर लाने की योजना है, क्योंकि यह उन्हें 12वीं कक्षा तक शिक्षा के अपने मॉडल को बनाए रखने की अनुमति देगा, जिसे सीबीएसई जैसे स्कूल बोर्ड अभी अनुमति नहीं दे रहे।
और आखिर में हम बात करेंगे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज सोमवार 21 जून को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के तिरपन हजार दो सौ छप्पन नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में 1422 मरीजों की मौत हुई है, जिनमें सबसे ज्यादा यानी 605 मरीजों की मौत महाराष्ट्र में हुई है। वहीं तमिलनाडु में एक सौ बयासी, कर्नाटक में 120 और केरल में 112 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित अठहत्तर हजार एक सौ नब्बे मरीजों को ठीक किया गया है और कुल एक्टिव मामलों में छब्बीस हजार तीन सौ छप्पन मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ निन्यानवे लाख पैंतीस हजार दो सौ इक्कीस हो गई है, जिनमें से अब तक तीन लाख अट्ठासी हजार एक सौ पैंतीस लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित छियानवे दशमलव तीन पाँच फीसदी यानी दो करोड़ अट्ठासी लाख चौवालीस हजार एक सौ निन्यानवे मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर दो दशमलव तीन चार फीसदी यानी सात लाख दो हजार आठ सौ सतासी हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अट्ठाईस करोड़ छत्तीस हजार आठ सौ अंठानवे डोज दी जा चुकी है, जिनमें से तीस लाख उनतालीस हजार नौ सौ छियानवे वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारे हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।